हेलो फ्रेंड, आप लोग का स्वागत है Kumari Rima ki rasodi में। आज मैं जा रही हूँ achari masala बनाने, जिसकी बहुत सारे यूज हैं। इसमें लगने वाले Ingredients हैं। ये 150 ग्राम के लगभग धनिया मैंने लिए हैं, सौंफ है 1 से 2 चम्मच के लगभग, 2 चम्मच के लगभग मेथी दाने हैं, जीरा 1 चम्मच के लगभग है, मिर्च है, तेज़पत्ता है। इन सबको मैं गरम करके, कढ़ाई गरम करके मैंने गैस ऑन कर दिया है। आप देख सकते हैं कढ़ाई गरम हो चुके हैं। इसमें मैं सबसे पहले धनिया डाल करके इसको भूनना है। धीमी फ्लेम पर ये प्रोसेस है। सारे मसालों को बारी बारी से डाल करके आप भून लें। उसके बाद ग्राइंड करना, अगर आप चाहें तो इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं 1 से 1.5 चम्मच के लगभग इसमें नमक ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं पूरी तरह से ठंडे हो चुके हैं सारे मसाले। मैं अब इसे ग्राइंडर में डाल करके इसको 1 से 2 बार चला लूँगी। उसके बाद में मैं आपको दिखाती हूँ। इसकी मसाले इतनी टेस्टी होते हैं, आप इसे देख सकते हैं। अब इसे मैं चलाने जा रही हूँ इससे। आप देख सकते हैं मैंने ये मसाला तैयार कर लिया है। अचारी मसाले बहुत ही टेस्टी होते हैं। आप उबले हुए आलू में इसका यूज कर सकते हैं, सूखी सब्जी में इसे यूज कर सकते हैं, चाट मसाले के रूप में भी इसे यूज कर सकते हैं। मैंने 1-2 यूज भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग देख सकते हैं मैंने किए हैं, वो आप लोग फॉलो कर सकते हैं। मैं उसका लिंक दे दूँगी, आप लोग ज़रूर देखिए। और बहुत ही टेस्टी मसाले होते हैं, प्लीज़ आप लोग भी बनाएं और अपने घर पे रखें। बहुत बहुत दिनों तक चलते भी हैं। इसमें ना फ्रिज की ज़रूरत पड़ती है ना, सिर्फ आप हवा बंद डब्बे में इसे स्टोर करके आप इसे साल साल भर भी चला सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।